Bihar में भूमाफियाओं का कब्जा दिन पे दिन बढ़ते चला जा रहा है, जिसको लेकर कुछ दिन पहले पटेल नगर जमीन विवाद में एक ब्रह्मानंद सिंह और उनके भाई अपने आप को पुश्तैनी जमीन बता रहे थे, तो वहीं दूसरे पक्ष भी अब इसमें इस जमीन को अपना बता रहे हैं, क्योंकि उप मुख्यमंत्री रेणु देवी के भाई ब्रह्मानंद सिंह ने आरोप लगाया था कि ये हमारी पुश्तैनी जमीन है और इसमें रेणु देवी उप मुख्यमंत्री का भाई अपने आप को जमीन पर कब्जा करने पहुंचे थे। जिस तरीके से उन्होंने गंभीर आरोप भी लगाए थे और सीसीटीवी फुटेज भी मीडिया को उन्होंने दिया था, जिसके बाद मीडिया ने इस खबर को गंभीरता से चलाया, जिसके बाद उप मुख्यमंत्री रेणु देवी का नाम आने के बाद उप मुख्यमंत्री रेणु देवी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाकर मीडिया को पूरी तरीके से फटकार भी लगाई थी। और उसके बाद जो है एक नई मोड़ आ गई है इस कहानी में। पटेल नगर जमीन विवाद में अब ब्रह्मानंद जमीन अपने आप को जो बता रहे थे, अब उस पर भी कोई अपने आप को दावा करने वाला एक व्यक्ति जमीन विवाद में अमर पासवान और उसके परिवार का नाम आ रहा है। ब्रह्मानंद जिसके ऊपर अपने आप को बता रहे थे कि ब्रह्मानंद सिंह मेरा जमीन है, अब अमर पासवान कह रहे हैं कि हमारा जमीन है और हमारी पुश्तैनी जमीन है, और इसको उन्होंने गंभीर आरोप लगाए हैं ब्रह्मानंद सिंह पर। और उन्होंने कहा अमर सिंह ने कि जो उप मुख्यमंत्री रेणु देवी का भाई का नाम आ रहा था वो गलत है। अब ये जो नई कहानी इसके सामने आ चुकी है और दो अब जो जमीन पक्षधर हैं वो अपने आप में ही लड़ रहे हैं और मुख्यमंत्री रेणु देवी भाई को अमर पासवान बता रहे हैं कि ये गलत है और सीधा सीधा ब्रह्मानंद सिंह पर आरोप लगा रहे हैं कि वो जो है राजनीतिक रूप दे रहे हैं। तो इस पर जो है वो उन्होंने मीडिया के सामने आकर ये बातें कही है और पूरी तरीके से पुलिस प्रशासन और सरकार से गुहार भी लगाई है। उन्होंने कहा है अमर पासवान ने कि हम अनुसूचित जनजाति में आते हैं, हमारा जमीन कब्जा करना चाहते हैं ब्रह्मानंद सिंह, और इस कहते हैं कि हम राजनीतिक रूप इतना दे देंगे, मीडिया में इतना उछाल कर देंगे कि तुम इस जमीन को भूल जाओगे। और क्या कुछ कहा है अमर पासवान जो जो अपने आप को जमीन मालिक बता रहे हैं, उन्होंने इस पर क्या जानकारियां दी है मीडिया के सामने आने के बाद। और एक नई मोड़ आ गई है जिस तरीके से रेणु देवी के भाई रवि प्रकाश उर्फ पिन्नू का नाम आ रहा था, अब इस कहानी में एक नया ट्विस्ट आ गया है। जरा सुनिएगा किस तरीके से अमर पासवान कह रहे हैं।
मामला यही है कि मेरा ज़मीन तेरह सौ तेईस और उनका ज़मीन है चौदह सौ तेईस। तेरह सौ तेईस को जबरी वो कब्जा करने के लिए विषय में वो बार बार हमसे वो कक्कू सिंह, ब्रह्मानंद सिंह और सरवन सिंह ठीक है, उसके बाद सरकारी अमीन से 2016 में नापी हुआ था सीओ के आदेश पे मजिस्ट्रेट बहाल करके, जिसका नापी किए थे इंद्रवनी सिंह मजिस्ट्रेट थे। उनके बाद का उनका भी रिपोर्ट का वो मान्यता मान्यता नहीं देता है, जो कि ग्यारह बार नापी हुआ है वीडियो रिकॉर्डिंग के साथ। उसके बाद भी मेरा बहुत सारा ज़मीन वो कब्जा करके रखे हुए हैं। गोसाई टोला में भी एक प्लॉट है जो कि मेरा कब्जा करके वो बैठे हुए हैं।
डिप्टी सीएम के भाई का नाम आ रहा है, ये कितना सही है?
नहीं, उनका जो नाम आ रहा है उनको तो हम जानते तक नहीं है, न पहचानते तक हैं। मेरा उतना औकात ही नहीं कि वहाँ तक हम पहुँच सकें। मेरा क्या स्थिति है, वो बार बार यही दबाता है कि मेरा सरकार है, तुम लोग को दुसाध पासवान दे करके हमको भगा देता है, मार पीट करके, कभी हथियार से धमकी दिखाता है, कभी कुछ से। अब बहुत सारा आदमी को वो कमेटी हॉल में बुला लेता है जब नापी करने जाते हैं तो।
कौन कहता है कि मेरी सरकार है?
ये आपका कक्कू सिंह, ब्रह्मानंद सिंह कि ये मेरा सरकार है, कुर्मी का सरकार है, तुम्हारा इकराला दुसाध पासवान को औकात नहीं है कि तुमको हम ज़मीन देंगे। अब बार बार कभी उनसे नाम जोड़ता है ये पुन्नू सिंह से कि कि उनका तुम आदमी हो, जबकि मेरा उनसे कोई लेना देना नहीं, आज तक उनका नाम तक नहीं मालूम है। न्यूज़ के ज़रिए हमको नाम पता चला।
करेंगे हाँ कि ज़मीन उलझ के रह जाएगा।
ये पाँच साल से उलझा के रखा हुआ है,
डिप्टी सीएम के भाई का नाम आ रहा है।
ये सरासर राजनीतिक है, कोई उन, उन, उनका कोई लेना देना नहीं है इस मैटर से। ये एकदम सरासर गलत है। जो कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं, और जो न्यूज़ रिपोर्टर वाला दिखा रहे हैं उनको सच्चाई दिखाना चाहिए। ये गलत गलत अफवाह नहीं उड़ाना चाहिए। ये राजनीतिक हो रही है क्योंकि वो पटेल समाज के अध्यक्ष हैं, उनका नाम ब्रह्मानंद सिंह है और कक्कू सिंह है। इसको हमेशा धमकाते रहते हैं। क्या कहते हैं जी बताइए?
बहुत सारा गाली गुप्ता करता है।
तो अब कहने वाली बात यही होगी और देखने वाली भी बात यही होगी कि इस पर पुलिस कितनी कार्रवाई करती है और जमीन मालिक कौन है, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। तो कह सकते हैं कि पूरी तरीके से Bihar में भू माफियाओं का कब्जा दिन पे दिन बढ़ते चला जा रहा है। लेकिन तमाम ऐसी अपडेट के साथ आप बने रहे The HD News के साथ और देखते रहें The HD News.